रामचंद्र कह गए सिया से, ऐसा कलयुग आएगा, हंस चुगेगा दाना दुन का कौआ मोती खाएगा। पढ़ा होगा तो बस कलयुग काफी टाइम पहले आ चुका था, लेकिन कल कौए के दर्शन हो गए हैं। जिसको मोती ना मिले इस बात की जिम्मेदारी मेरी और आपकी है। mx player वो देवता जो अक्सर फ्री में सिनेमा की बारिश करता है, इस बार उससे तेजाब बाहर निकला है जिसने आंख, कान, दिमाग तीनों को परमानेंट चोटिल कर दिया है। ramyug जो ये नई web series है, मैं शर्त लगा सकती हूँ इससे ज्यादा गलत और बकवास शो आपने अपनी जिंदगी में आज तक नहीं देखा होगा। अक्सर मेरे review में रेटिंग लास्ट में मिलती है, लेकिन ramyug को रेटिंग देने के लिए मैं तड़प रही हूँ। पांच में से माइनस फाइव स्टार्स मिलेंगे। वो तो शुक्र है हम यूट्यूब पे हैं, अगर रियल लाइफ में मौका मिलता तो मैं अपशब्द की एक डिक्शनरी लिख सकती हूँ इस शो के ऊपर। कुछ ऐसा दिमाग का झोपड़ा हुआ है मेरा। ramayan माइथोलॉजी से जुड़ा हुआ एक ऐसा नाम जिसके बारे में या तो आपने पढ़ा होगा या फिर डीडी नेशनल पर टीवी सीरीज के फॉर्म में इसके दर्शन जरूर किए होंगे। इन शॉर्ट, जैसे छोटे बच्चों को हाथों से खाना खिलाया जाता है, ठीक वैसे ही ramayan इंसान को जिंदगी जीने का तरीका सिखाता है। क्या सही क्या गलत, सारे फैसले ramayan की बातों पे बेस्ड होते हैं। बस इसी माइथोलॉजी को रिक्रिएट करने की कोशिश में ramyug को बनाया गया है। ram sita की अमर प्रेम कहानी, लक्ष्मण का भाईचारा, ravan का घमंड और hanuman की बहादुरी, सारी चीजें मिल जाएंगी शो में। बस एक चीज जो मिसिंग है वो है ओरिजिनलिटी। एक चीज को बोलकर बताने में और खुद उसको महसूस करने में जमीन आसमान का फर्क होता है। ramyug का एक एक सीन चीख कर बोलता है कि वो ramayan की फोटोकॉपी है, लेकिन आपका दिल उस पर भरोसा करने के लिए जीरो परसेंट भी तैयार नहीं होगा। चल झूठी, ये वाली फीलिंग आएगी। जिस तरीके से शो को डायरेक्ट किया गया है, सिर्फ एक नाम दिमाग में आता है, एकता कपूर। जी हाँ, ठीक इन मोहतरमा के डेली सीरियल जैसी वाइब्स आती हैं इस ramyug से। रंग बिरंगे कपड़े, शरीर पे भारी भरकम ज्वेलरी, मॉडर्न जमाने का हेयर स्टाइल और चेहरे को चमकाने के लिए मेकअप की पूरी दुकान खोलना। और जब इस सब से भी मन नहीं भरा तो बैकग्राउंड में बजने वाला धूम तनाना, जैसे मानो अभी कसौटी जिंदगी से कमौलिका प्रकट हो जाएगी। प्रभु, ये वो ramayan नहीं है जिसको हम पहचानते हैं। लेकिन सबसे घटिया चीज जानते हो क्या? कास्टिंग। मतलब जो एक्टर्स चुने गए हैं इस शो में वो अपने कैरेक्टर्स से बिल्कुल भी मैच नहीं करते हैं। इस बंदे का ध्यान ram की मर्यादा से ज्यादा गालों के डिम्पल पे है। ये बंदा लक्ष्मण के रूप में किस डायलॉग के साथ कौन सा एक्सप्रेशन चिपकाना है इसमें बुरी तरह कंफ्यूज है। और इस बंदी की तो बात ही मत पूछो, जब जब ये स्क्रीन पे आती है टीवी का वॉल्यूम पचास से पांच हो जाता है और एक्टिंग का लेवल जीरो से माइनस हंड्रेड। एक वो sita है जिनके अंदर हम आइडल विमेन ढूंढते हैं और दूसरी तरफ ये मैडम जिनका गुस्सा, प्यार, दुख सब एक जैसे हैं। अर्जुन कपूर, आपका नाम Guinness book of world record में से हटाना पड़ेगा क्योंकि जीरो एक्सप्रेशन वाली कैटेगरी में ये मैडम बाजी मार गई हैं। और बेचारे लास्ट में बच गए hanuman जी, मेरे फेवरेट कैरेक्टर। इनके साथ जो हुआ है उसके लिए दिल से बुरा लगता है यार। ये वानर है या इंसान, इसका फैसला ये बंदा खुद भी नहीं कर पाएगा। जब पूंछ दिखा रहे हो तो फिर मुंह भी वानर जैसा बनाना चाहिए ना। और ये सर पे क्या बार्बी डॉल वाला विग लगा दिया, मतलब किसी ने नहीं बोला ये कैसा दिख रहा है, मैं बोल देती हूँ, छी। And last but not the least Ravan, वो कैरेक्टर जो असल मायने में ramayan का रीजन है, इधर उस बेचारे के साथ भी बड़ा धोखा हुआ है। पहले तो सोने की लंका को लोहे की लंका में बदल दिया और बेचारे को महल के अंदर जाने का मौका तक नहीं मिला। नहीं, सच में इस बंदे के हंड्रेड परसेंट सीन्स यहीं कड़कती धूप में ग्रीन स्क्रीन के सामने शूट हुए हैं। और भैया ये किसका आइडिया था कि ramayan की कहानी पास्ट और प्रेजेंट वाले नरेशन से स्टार्ट करेंगे?
वाह भाई, यहाँ कोई सस्पेंस थ्रिलर वाला गेम चल रहा है, खुद को क्रिस्टोफर नॉलन समझ के इंसेप्शन का पार्ट टू बनाना चाहते हो क्या? हम जानते हैं कि ramayan की कहानी कैसे शुरू होगी और कहाँ पे खत्म, फिर उसमें मिर्च मसाला लगाने की क्या जरूरत है? आप यकीन नहीं करोगे ram को वनवास क्यों हुआ, इससे पर्दा फिफ्थ एपिसोड में जाके उठता है। हाँ, उससे पहले ram sita का स्वयंवर जरूर दिखाया गया है, जो राखी सावंत के स्वयंवर से काफी मैच करता है। मतलब जेन्युइन ऑथेंटिक शो कैसे नहीं बनाना है, कोई सीखे इस शो के डायरेक्टर से। और हाँ, विजुअल्स तो छोड़ ही दो, इस शो के डायलॉग्स भी आपको आग बबूला कर देंगे। छोकरे क्या बक रहा है तू, ऐसे डायलॉग्स उस समय की ramayan में डालने वाला राइटर कोई महापुरुष ही हो सकता है। जब शो का trailer आया था तो मैंने भी भावनाओं में बहके उसकी तारीफ कर दी थी। यंग जनरेशन को अपनी गोल्डन हिस्ट्री को एक बार फिर से एक्सपीरियंस करने का मौका मिलेगा। लेकिन पूरे आठ एपिसोड्स देखने के बाद मुझे शर्म आती है खुद पे कि मेरे दिमाग में वो ख्याल आया कैसे। बच्चों को तो छोड़ो, अगर किसी बड़े बुजुर्ग ने ये शो देख लिया तो वर्ल्ड वॉर थ्री की शुरुआत हो जाएगी। इन शॉर्ट, दुश्मन न करे, mx player ने वो काम किया है, आंख कान दिमाग तीनों का दर्द हमें इनाम दिया है। समझदारी इसी में है कि ओरिजिनल रामानंद सागर वाली ramayan देख लो, ऐसा लगेगा जिंदगी को एक नई शुरुआत मिल गई। इस mx player के डुप्लीकेट ramyug से 100 किलोमीटर दूर रहना, वरना माता रानी का श्राप लग जाएगा। अब माइनस फाइव स्टार वाला किस्सा खत्म कैसे हुआ वो तो सुनते जाओ। एक स्टार कटेगा क्रिएटिव फ्रीडम की आड़ में ramayan को क्योंकि सास भी कभी बहू थी पार्ट टू बनाने के लिए। एक स्टार करण जौहर के स्टूडेंट ऑफ द ईयर से भी ज्यादा गलत कास्ट चुनने के लिए, मतलब कोई भी एक्टर अपने कैरेक्टर के लायक नहीं है। एक स्टार आंखों को डोनेट करने पे मजबूर करने वाले कैरेक्टर अपीयरेंस के लिए, स्पेशली hanuman जी का look is equal to Sooryavansham की मौत वाली खीर। एक स्टार बिना सर पैर के बचकाने डायलॉग्स के लिए। वाल्मीकि की आत्मा इस शो के राइटर के सपनों में जरूर आएगी, इस बात की हंड्रेड परसेंट गारंटी है। और लास्ट एक स्टार कटेगा कल रात को चार घंटे मेरी नींद बर्बाद करने के लिए। क्या क्या देखना पड़ता है यार। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.